Good morning plus two class. Last video में हम मेंडल के third law, law of independent assortment के बारे में डिस्कस कर रहे थे। लॉ ऑफ Independent Assortment में क्या बताया गया, जब भी दो pair of character, when two pair of character are in hybrid, hybrid का मतलब क्या होता है, वो दोनों साथ में, जैसे हमारे पास दो पेयर ऑफ करेक्टर में ये दो पेयर ऑफ करेक्टर है, राउंड और रिंकल, येलो और ग्रीन, ये दो पेयर ऑफ करेक्टर्स हो गए और ये हाइब्रिड में है। तो जो सेपरेशन है वन पेयर ऑफ करेक्टर की वो इंडिपेंडेंट होगी अनदर पेयर ऑफ करेक्टर से। मतलब ये क्रोमोसोम जिसके ऊपर आर अलील प्रेजेंट थी, ये क्रोमोसोम जिसके ऊपर सेम साइड पे ये स्मॉल are वाली अलील प्रेजेंट थी। अब दो क्रोमोसोम जिनके पास सेम टाइप की अलील प्रेजेंट थी और सेम साइट पे प्रेजेंट थी, इन क्रोमोसोम्स को हम क्या बोलेंगे, होमोलोगस क्रोमोसोम्स। सेम ऐसे ये क्रोमोसोम जिसके पास सीड के कलर की अलील प्रेजेंट थी और ये एक और क्रोमोसोम जिसके पास भी सीड के कलर की अलील प्रेजेंट थी, तो ये दोनों क्रोमोसोम्स आपस में क्या बन गए, होमोलोगस क्रोमोसोम। अब लॉ ऑफ Independent Assortment क्या कह रहा है, जब ये पेयर ऑफ करेक्टर प्रेजेंट है हमारे पास, one pair of character independently assort होगा, सेपरेट होगा अनदर पेयर ऑफ करेक्टर से। मतलब कैपिटल आर है जो वो कैपिटल वाई के साथ भी कंबाइन हो सकता है और कैपिटल आर स्मॉल वाई के साथ भी कंबाइन हो सकता है। सेम ऐसे स्मॉल आर कैपिटल वाई के साथ भी कंबाइन, कंबाइन हो सकता है और जो स्मॉल आर है वो स्मॉल वाई के साथ भी कंबाइन हो सकता है। ये जो सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं ये इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से, कि कोई भी किसी के साथ सेपरेट होके कंबाइन हो सकता है। ठीक है, आज हम डिस्कस करेंगे linkage के बारे में। linkage का मतलब क्या होता है, जुड़ा हुआ होना। ठीक है, अब ये जो linkage है ये एक्सेप्शन है लॉ ऑफ Independent Assortment की। Independent Assortment क्या बोल रहा है कि दोनों जो अलील्स हैं वो सेपरेट हो सकती है एक दूसरे से और इंडिपेंडेंट है, किसी दूसरे के ऊपर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। लेकिन linkage क्या बता रहे हैं, देखो, it is the phenomena in which some genes stay together. Linkage का मतलब ही क्या है, जुड़ा हुआ होना, साथ रहना। During inheritance without any change और सेपरेशन। linkage में क्या होगा, दो जो जीन्स हैं वो समटाइम्स क्या है, इतनी पास में होती है कि वो साथ में ही क्या है, नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन हो जाएगी और उनमें कोई भी सेपरेशन या फिर कोई भी चेंज नहीं होगा। ऐसी जीन्स जो साथ में रहेंगी उनको हम क्या बोल देते हैं, linkedgenes बोल देंगे। ठीक है, तो linkage में क्या बताया गया, जीन्स हमेशा साथ में रह रही हैं।
देखो, जैसे मान लीजिए हमारे पास ये क्रोमोसोम था, इस क्रोमोसोम के ऊपर ये कैपिटल आर वाली अलील या जीन प्रेजेंट है और इसी क्रोमोसोम के ऊपर ये जो सेकंड जीन है ये भी प्रेजेंट है, ठीक है। एक और क्रोमोसोम उसके पास ये स्मॉल are और स्मॉल वाई वाली जीन्स प्रेजेंट है। अब ये जो कैपिटल आर है ये इस कैपिटल वाई के साथ ये जीन क्या रह, रह रही है, जुड़ी हुई है, linkage शो कर रही है। अब जब ये नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन होंगे तो यहाँ से जो गैमीट बनेंगे वो क्या बनेंगे, सिर्फ कैपिटल आर और कैपिटल वाई बनेंगे। कैपिटल आर और स्मॉल वाई की यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो अलील्स हैं ये क्या है, पास पास में। इसमें क्या हुआ था, ये दोनों अलग अलग क्रोमोसोम पे थी, अलग अलग क्रोमोसोम पे थी, इसीलिए ये दोनों क्या रह सकती थी, नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन हो सकती थी। कैपिटल वाई के साथ भी जा सकता था और स्मॉल वाई के साथ। अब ये जीन्स इतनी पास में है कि ये अलग ही नहीं हो पा रही, अलग नहीं हो पा रही तो नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा, एज it is इनकी इनहेरिटेंस होगी। सेम ऐसे यहाँ पे स्मॉल are और स्मॉल वाई वाली जो जीन्स हैं वो इतनी पास में है कि वो एक दूसरे से असोर्ट नहीं हो पा रही, अलग नहीं हो पा रही, और वो एज it is बिना किसी चेंज के नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन होगी। यहाँ से जो गैमीट बनेंगे हमारे पास वो क्या बनेंगे, स्मॉल are small Y. तो यहाँ से हमारे पास दो टाइप के गैमीट बने ना, यहाँ से कितने टाइप के गैमीट्स की पॉसिबिलिटी थी, एक बनता कैपिटल आर और कैपिटल वाई, एक कैपिटल आर और स्मॉल वाई, फिर स्मॉल आर कैपिटल वाई के साथ भी जा सकता था और स्मॉल आर स्मॉल वाई के साथ भी जा सकता था। तो यहाँ पे ये चार टाइप के गैमीट्स बन रहे थे, यहाँ पे चेंज पॉसिबल था, यहाँ पे जीन्स साथ में रह रही थी, जुड़ी हुई रह रही थी, इसीलिए यहाँ पे कोई चेंज की पॉसिबिलिटी नहीं है कि कैपिटल आर आ गया तो वो सिर्फ कैपिटल वाई के साथ ही जाएगा, स्मॉल are और अगर स्मॉल वाई साथ में रह रहे हैं तो वो एक दूसरे के साथ चेंज नहीं हो सकते, वो दोनों साथ में ही जाएँगे। इसी फिनोमिना को हम क्या बोल रहे हैं, linkage बोल रहे हैं। और ये जो जीन्स हैं जो कि पास में रह रही हैं, इन जीन्स को हम क्या बोल देंगे, linkedgenes बोलेंगे, ठीक है। अब ये जो फिनोमिना है सबसे पहले किसने फाइंड आउट किया, 1906 में दो साइंटिस्ट थे, बेटसन एंड पुनीत, जो कि स्वीट पी जिसका साइंटिफिक नेम है लेथायरस ओडोरेटस, इसके ऊपर वर्क कर रहे थे। इन्होंने क्या पाया कि जो कुछ करेक्टर्स हैं ना पी प्लांट के, स्वीट पी प्लांट के, वो इंडिपेंडेंटली असोर्टमेंट नहीं कर पा रहे, मतलब वो सेपरेट नहीं हो पा रहे। जैसे हमारे पास ये प्रोजेनी थी ना, नेक्स्ट जनरेशन भी एज इट इज सेम बन रही थी। सेम क्यों बन रही थी? क्योंकि यहाँ पे गैमीट्स इस टाइप के थे, यहाँ पे चेंज पॉसिबल था। क्यों पॉसिबल था? क्योंकि ये गैमीट्स इंडिपेंडेंटली असोर्ट हो रहे थे, इंडिपेंडेंटली एक दूसरे से अलग अलग हो रहे थे। तो बेटसन और पुनीत ने यही देखा कि स्वीट पी में कुछ करेक्टर्स हैं वो इंडिपेंडेंटली असोर्ट नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। अब जो बेटसन और पुनीत ने काम किया है, जो उन्होंने क्रॉस प्रोवाइड किया, उसको भी डिस्कस करेंगे। फिर बेटसन और पुनीत किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंचे, उन्होंने सर सिर्फ इतना बता दिया कि कुछ तो प्रॉब्लम है, जो मेंडल का जो लो है Independent Assortment का, जीन्स की सेग्रीगेशन का, वो फॉलो नहीं हो रहा, कुछ characters as it is next generation में चले जा रहे हैं, ठीक है। फिर इसके बाद एक साइंटिस्ट आए T H morgan, जिन्होंने linkage के लिए एक थ्योरी प्रोवाइड की गई, जिसको क्या बोला गया, क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ linkage, जिसमें इन्होंने linkage के कंसेप्ट को अच्छे से एक्सप्लेन किया। सबसे पहले linkage को आइडेंटिफाई किसने किया है, बेटसन और पुनीत ने। linkage की थ्योरी किसने दी है, T H morgan ने 1911 में, ठीक है। अब जो linkage है वो दो टाइप का हो सकता है, एक होगा इनकम्प्लीट linkage और एक होगा कंप्लीट या फिर हायर linkage. इनकम्प्लीट linkage का मतलब क्या है, देखो हमने लास्ट ईयर एक फिनोमिना डिस्कस किया था, जब मियोसिस वन होगी तो मियोसिस वन में क्या है, क्रॉसिंग ओवर के चांसेस होंगे, ठीक है। जो पैकेटिन स्टेज है वहां पे क्रॉसिंग ओवर के चांसेस होते हैं। मान लो ये एक क्रोमोसोम था हमारे पास, इस क्रोमोसोम पे एक जो जीन थी वो यहाँ थी और एक जो जीन है वो यहाँ, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है, ठीक है। अब सेम ऐसे ही दूसरा फिनोमिना क्या हो सकता है, ये क्रोमोसोम इस पे यहाँ और थोड़ी सी डिस्टेंस करके यहाँ कोई जीन प्रेजेंट है। अब क्रॉसिंग ओवर क्या होता है, जब ये वाला पार्ट कट हो और दूसरे क्रोमोसोम के ऊपर ये वाली जीन आके जुड़ जाए, ठीक है। डिस्टेंस अगर थोड़ी सी भी प्रेजेंट है, देखो इसमें देखो एक तो जीन यहाँ प्रेजेंट है और एक जीन यहाँ प्रेजेंट है। अब इतनी डिस्टेंस होने के बाद क्या होगा, यहाँ से क्रॉसिंग ओवर होगी और जब भी क्रॉसिंग ओवर होती है जो जेनेटिक मटेरियल है वो चेंज होगा। जेनेटिक मटेरियल चेंज होगा, इसका मतलब क्या है, जो जीन्स है वो चेंज हो जाएंगी। ये कैपिटल आर वाली जीन कैरी कर रहा था और ये कैपिटल वाई वाली, ठीक है। यहाँ पे ये क्रोमोसोम आया, इसने इसको क्रॉस ओवर कर दिया। क्रॉस ओवर करने से क्या हुआ, मान लो इसके इस पार्ट पे स्मॉल are और इस पार्ट पे थी स्मॉल वाई वाली जीन, तो ये दोनों जब कंबाइन होंगे, क्रॉस ओवर करेंगे, उसके बाद जो नया क्रोमोसोम बनेगा उसके पास यहाँ से ये पार्ट क्या हो जाएगा, चेंज होगा, एक्सचेंज होगा, और यहाँ पे स्मॉल वाई और यहाँ पे क्या आ जाएगा, capital R as it is रहेगा। तो जब भी क्रॉसिंग ओवर होगी मियोसिस वन के टाइम पे, तो जो जीन्स अगर उनके बीच में डिस्टेंस ज्यादा है तो वहां पे क्रॉसिंग ओवर हो सकती है, और क्रॉसिंग ओवर होने के बाद जीन्स का जो मटेरियल था ये क्या हो सकता है, एक्सचेंज हो सकता है। तो जब भी क्रॉसिंग ओवर के चांसेस हो, मतलब जीन्स तो लिंक्ड है, एक ही क्रोमोसोम के ऊपर है, बट अगर उनमें डिस्टेंस है तो उस linkage को क्या बोलते हैं हम, इनकम्प्लीट linkage, जहां पे हमारे पास चांसेस होते हैं कि ये चार टाइप के गैमेट्स बन सकते हैं, ठीक है।
लेकिन एक है कंप्लीट linkage. कंप्लीट linkage का मतलब क्या है, दो जीन्स के बीच में कोई भी डिस्टेंस ना हो, वो बहुत पास पास जब होंगी तो इसको क्या बोलेंगे, कंप्लीट linkage. कंप्लीट linkage का मतलब क्या है, दो जीन्स बहुत पास है, क्रॉसिंग ओवर के कोई चांस नहीं है, as it is next generation में ये कैरेक्टर्स पास ऑन होंगे। ये समझें आप कि यहाँ से क्या हो गया, क्रॉसिंग ओवर हो गया, और क्रॉसिंग ओवर होने के बाद जेनेटिक मटेरियल क्या हो जाएगा, एक्सचेंज होने के चांसेस हैं कि यहाँ से capital R capital Y capital R small Y बन सकते हैं। बट यहाँ पे इतनी पास में जीन है कि उनके क्रॉसिंग ओवर के कोई चांसेस नहीं है, और क्रॉसिंग ओवर के चांसेस नहीं है तो सिर्फ हमारे पास दो टाइप के गैमेट्स बनेंगे, और जितने कम टाइप के गैमेट्स बनेंगे उतने ही कम क्या आएंगी, वेरिएशंस आएंगी। जैसे देखिए हमारे पास ये ग्रीन और रेड ये दो क्रोमोसोम थे। अब जब क्रॉसिंग ओवर होती है पैकेटिन स्टेज में, उसके बाद क्या होता है, ये जो क्रोमोसोम्स जो क्रॉस ओवर कर रहे थे ये टर्मिनल पॉइंट से अपना जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज कर लेंगे, और जो नए क्रोमोसोम बने हैं हमारे पास, देखो ध्यान से, वहां पे क्या है, ग्रीन वाले के पास रेड वाला पार्ट आ गया और रेड क्रोमोसोम के पास ग्रीन पार्ट आ गया। ये ग्रीन और रेड पार्ट का मतलब क्या है, आप जीन्स कंसीडर कर सकते हैं कि ये कैपिटल आर जीन मान लीजिए, और यहाँ पे नई वाली जो आ गई होगी वो क्या आ गई होगी, कैपिटल वाई मान लो या फिर स्मॉल वाई, ठीक है। कुछ भी चेंज हो गया, जो पहले वाली जीन थी ना, मान लो वहां पे स्मॉल वाई थी, अब वहां पे नई जीन आ गई चेंज होके कि वहां पे अब कैपिटल वाई आ चुका, पहले स्मॉल वाई था, ठीक है। तो इस तरह से क्रॉसिंग ओवर अगर होगी, क्रॉसिंग ओवर से जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होगा और नए टाइप के गैमेट्स बन सकते हैं। सो, हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट थिंग क्या है कि हमारी जो जीन्स है वो अलग अलग क्रोमोसोम पे हो, ताकि इजीली क्या कर पाए, वो इंडिपेंडेंटली असोर्ट हो पाए। दूसरा क्या है, अगर जीन्स लिंक्ड है तो उनमें एटलीस्ट थोड़ी डिस्टेंस हो कि वहां पे क्रॉसिंग ओवर के चांसेस हों, और क्रॉसिंग ओवर के अगर चांसेस होंगे तो वहां से नए टाइप के गैमेट्स की फॉर्मेशन हो सकती है। सो, अब हमारे पास एक रिलेशनशिप है, देखो जैसे जैसे जीन्स के बीच में डिस्टेंस बढ़ती जाएगी उतना ही क्या होगा, रिकॉम्बिनेशन बढ़ता जाएगा। तो distance is directly proportional to recombination. Recombination का मतलब क्या है, पहले हमारे पास मान लो ये एक कॉम्बिनेशन था कैपिटल आर और कैपिटल वाई का, अब हमारे पास नया कॉम्बिनेशन क्या बन गया, कैपिटल आर और स्मॉल वाई का। ये कैसे बना, ये जो क्रोमोसोम था, ठीक है, ये आर और यहाँ पे नीचे है वाई, ठीक है, ये नया क्रोमोसोम था, ठीक है, इसके पास स्मॉल are और स्मॉल वाई, तो इसने इसके साथ जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज कर लिया क्रॉसिंग ओवर की हेल्प से, और नया कॉम्बिनेशन क्या बन गया, जो रिकॉम्बिनेंट्स बने वो क्या है, कैपिटल आर और स्मॉल वाई को कैरी कर रहे हैं। तो डिस्टेंस जितनी बढ़ती जाएगी जीन्स के बीच में उतने ही चांसेस होंगे रिकॉम्बिनेशन के, नए गैमेट्स की फॉर्मेशन के।
दूसरा, linkage is inversely proportional to recombination. जितना जीन्स पास पास में रहेगी ना, उतने ही कम चांसेस हैं रिकॉम्बिनेशन बनने की। तो linkage is inversely proportional to recombination और distance is directly proportional to recombination. Distance बढ़ाते जाएंगे वो हमारे लिए बेनिफिशियल है, उतने ही रिकॉम्बिनेंट्स बनेंगे। एक बात आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिए, हम इस चैप्टर में वेरिएशंस की बात कर रहे हैं। वेरिएशंस का मतलब क्या है? चेंजेस। और चेंजेस कैसे आएंगे? जब दो जीन्स क्या करें, आपस में एक्सचेंज हो जाएं। एक्सचेंज होंगी तो ही क्या होगा, वेरिएशंस आ सकती है ना। तो हमें हर हालत में क्या चाहिए, रिकॉम्बिनेशंस चाहिए। और रिकॉम्बिनेशंस कैसे आ सकते हैं? जितनी डिस्टेंस बढ़ा देंगे आप जीन्स के बीच में, उतना ही वो क्रॉस ओवर कर पाएंगी और अपने जेनेटिक मटेरियल को एक्सचेंज कर पाएंगी और उतने ही रिकॉम्बिनेशंस बढ़ते जाएंगे। जितना जीन्स लिंक्ड होगी उतना ही रिकॉम्बिनेशन का नंबर क्या होता रहेगा, कम होता रहेगा। ठीक है, सो आज के लिए हम बस इतना ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ क्रॉसेस परफॉर्म करेंगे linkage से रिलेटेड। ठीक है।